ओम शांति। संगम युग पर हम सभी को संतुष्ट आत्मा बनना है। संतुष्टता वास्तव में संपूर्णता की निशानी है। जब आत्मा बाबा से सर्व खजाने प्राप्त करके पूरी तरह तृप्त हो जाती है, तब उसका चित्त शांत हो जाता है। उससे चारों ओर बहुत ज़्यादा लाइट फैलने लगती है। संतुष्ट रहना बहुतों से तो होता ही नहीं, क्योंकि इच्छाएँ जीवन में बहुत ज़्यादा रहती हैं। कैसी इच्छाएँ? एक तो सांसारिक साधनों की, वैभवों की, सेवाओं में भी हैं तो उनमें कई इच्छाएँ, लेकिन सूक्ष्म इच्छाएँ हैं मान की, नाम की। मेरा नाम हो तो ये मैं सेवा करूँ, मुझे ये अवसर मिले तो सेवा करूँ, मेरा मान बढ़े, लोग मुझे मान क्यों नहीं देते, मैं इतनी अच्छी सेवा करती हूँ, फिर भी लोग मुझे वैल्यू नहीं दे रहे हैं, पूछ नहीं रहे हैं, देखो उसको आगे बढ़ाया जा रहा है, मुझे आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है, उससे अधिक योग्य तो मैं हूँ। ये सब जो चक्रव्यूह है इच्छाओं का, ये मनुष्य की सूक्ष्म शक्तियों को नष्ट करने लगता है। तो हम अपना जीवन ऐसा बनाएँ कि हमारी सभी इच्छाएँ शांत हो गई हों। एक तो ज्ञान की दृष्टि से भी हमें इच्छाओं का त्याग कर देना चाहिए। कैसे? कि इच्छाएँ तो अंतहीन हैं, इच्छाएँ तो भौतिक सांसारिक हैं, इनसे आत्मा तो संतुष्ट नहीं होगी। गीता में भी है, आत्मा आत्मा में ही संतुष्ट रहती है। जो आत्मा आत्मा में ही संतुष्ट रहती है वही स्थित प्रज्ञ है। आत्मा से बाहर निकलकर, बाह्यमुखी होकर, बाह्य इच्छाओं के पीछे भागकर, कर्मेंद्रियों के रसों को पूरा करते हुए कोई भी मनुष्य तृप्त नहीं हो सकता। कुछ लोग ऐसा भी कहा करते हैं, जो इच्छा उसे संपूर्ण रूप से पूरा दिल भर के भोग कर लो तो वो इच्छा पूर्ण हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। भोग करने से इच्छाएँ बढ़ती हैं। इसलिए इच्छाओं का त्याग ही इच्छाओं से मुक्त होने का एक तरीका है। साथ साथ हम अपने से बात करें, बाबा से हमें सर्व खजाने मिल रहे हैं, क्या हम ले रहे हैं? ज्ञान का खजाना जो रोज मिलता है वो कोई छोटा भंडार नहीं है, विशाल भंडार है।
हम उसके चिंतन के द्वारा दूसरों को ज्ञान दान देकर अपने इस खजाने को बढ़ाते चलें। खुशियों का खजाना रोज मुरलियों से ही हमें मिलता है। हम अपने से पूछें, हमारा ये खजाना बढ़ता जा रहा है या छोटी छोटी बातों में हमारी खुशी नष्ट हो जाती है? हम अपनी खुशी इधर उधर ढूंढते हैं, दूसरों में ढूंढते हैं, साधनों में ढूंढते हैं। सफलता हो तो हम खुश रहें, इस बात में ढूंढते हैं, ये भी हम चेक करें। हमारी खुशी निराधार हो, हमें खुश रहना है क्योंकि भगवान हमें मिल गया है, सर्वश्रेष्ठ प्राप्तियां हमें हो गई हैं। संकल्पों का खजाना, हमारे संकल्प महान बनते जा रहे हैं, हम अपने समय को सफल करते जा रहे हैं। पुण्यों का खजाना हमारा भरपूर होता जा रहा है। हम पुण्यों के खजाने से संपन्न हैं, जो हमारी बहुत बड़ी निधि है। क्या प्योरिटी का खजाना हमारा श्रृंगार कर रहा है? इन खजानों को हम योग बल के द्वारा बढ़ाते चलें। योग से हमें सूक्ष्म अनुभूतियां होती हैं, अतीन्द्रिय सुख भासता है, शांति का खजाना बढ़ता है, सुख बढ़ते हैं, प्रेम बढ़ता है, सद्गुण बढ़ते हैं, हमारी शक्तियां बढ़ती हैं। ये सब खजाने हम बढ़ाते जा रहे हों, क्योंकि ऐसे ही खाली रहकर तो कोई इच्छा मात्रम अविद्या नहीं हो सकता। जब ईश्वरीय खजाने हमारे अंदर भरेंगे तभी सभी इच्छाओं से हम मुक्त हो सकेंगे। हमारा जीवन ऐसा हो जाएगा कि जैसे हमें कुछ चाहिए ही नहीं, हमें पता ही नहीं इच्छा भी कुछ होती है क्या, जो मिला उसी में हम तृप्त होंगे। तो आइए हम सभी इच्छा मात्र अविद्या होकर संतुष्ट आत्मा बने, चारों ओर संतुष्टता की लहर फैलाएं। जो महान बनना चाहते हैं, जो विजयी रतन बनना चाहते हैं, वो मान और नाम की इच्छा से ऊपर उठकर निष्काम भाव से सेवा करने लगें। ओम शांति।